हेलो गाइस, कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करता हूं आप सभी लोग अच्छे होंगे। एक बार फिर से मैं यार सिद्दीकी आपका स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल Spokenenglishmaster में। आज हम पढ़ने जा रहे हैं Poverty मीन्स गरीबी। गरीबी के बारे में आज हम जानेंगे। सो, इससे पहले कि हम कुछ स्टार्ट करें, अगर अभी तक आपने चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया, SUBSCRIBE कर लीजिए और bell icon को जरूर प्रेस करिएगा ताकि जब भी कोई ऐसे वीडियो अपलोड हो तो उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत टाइम से मिल जाए। So students, let's get the ball rolling. Poverty is a curse for our society. Poverty means गरीबी। गरीबी एक अभिशाप है हमारे समाज के लिए। If you really want to realize what poverty is, if you really want to realize, अगर आप वाकई में महसूस करना चाहते हैं what poverty is, कि गरीबी क्या है, then you must interact with people who live in slums. Then you must interact, तब तुमको मिलना चाहिए with people, उन लोगों से, who live in slums, जो गंदी बस्तियों में रहते हैं। Talk to them, उनसे बात करनी चाहिए, मीन्स उनसे बात करो। Ask about their lives, उनके ज़िंदगी के बारे में उनसे पूछो। Their past, उनके बीते हुए कल के बारे में पूछो। And then see how difficult their lives have been, और तब आपको पता चलेगा, तो आप देखेंगे कि उनकी ज़िंदगियाँ कितनी कठिन रही हैं। I lived a middle class life, मैंने मध्यम वर्ग की या मध्यम क्लास की ज़िंदगी व्यतीत की। And always got almost everything that I wanted. And always got almost, और हमेशा लगभग सब कुछ पाया, एवरीथिंग सब कुछ पाया, दैट जो कि I wanted, जो कि मैं चाहता था। Even though I had to ask my dad for many a time, हालांकि मुझे मेरे पिताजी से कई बार उन चीज़ों को मांगना पड़ा, कई बार कहना पड़ा। I firmly believe that pain ideally is realized by the one who goes through. I firmly believe, मैं इसमें विश्वास करता हूँ कि वो भी काफ़ी मजबूती से, दैट की पेन आइडियली इज रियलाइज्ड, वाकई में पेन का, वाकई में दर्द का एहसास किया जाता है, बाय द वन हु, उस इंसान के जरिए, हु गोज थ्रू, जो इसमें से गुजरता है, मतलब कि जिसका दर्द होता है उसी को इस चीज़ का एहसास होता है। नॉट बाय एवरीबडी, हर इंसान के द्वारा नहीं। Indian government has put in several efforts to improvise their life. Indian government has put in several efforts, Indian government ने कई प्रयास किए हैं टू इम्प्रोवाइज देयर लाइफ्स, उनकी ज़िंदगियों को सुधार करने का। Huge is the number of N G Os.
कई सारे एनजीओ हैं which claim to help the needy, जो कि दावा करते हैं ज़रूरतमंदों की मदद करने का। But implementation is not up to the mark, लेकिन उनका असर इतना नहीं है, मतलब कि उनका काम जैसा होना चाहिए वैसा नहीं है। And the major reasons of government's failure is nothing but the corruption, और गवर्नमेंट के असफलता का जो बहुत बड़ा रीज़न है वो कुछ और नहीं बट the corruption, बल्कि भ्रष्टाचार है। इनफैक्ट हकीकत में, वास्तव में, poverty and corruption go hand by hand, गरीबी और भ्रष्टाचार एक साथ चलते हैं, हाथ में हाथ मिला के चलते हैं। Both are mutually related to a great extent, दोनों एक दूसरे से काफ़ी हद तक जुड़े हुए हैं। If you are poor, अगर आप गरीब हैं, you tend to do anything, तुम्हें कुछ भी करना पड़ता है या फिर तुम कुछ भी करने के लिए रेडी रहते हो, एंड एवरीथिंग, और सब कुछ करने के लिए रेडी रहते हो, that can get you some money, जिसके ज़रिए आपको कुछ मनी मिल सकती है। And that's where corruption comes from, यहीं से भ्रष्टाचार का जन्म होता है, यहीं से भ्रष्टाचार शुरू होता है। हाउएवर, फिर भी देयर आर न्यूमरस एग्जाम्पल, कई ऐसे उदाहरण हैं, वेयर जहाँ पे even the rich are corrupt, जहाँ पे अमीर भी भ्रष्ट हैं। किस लिए? Due to greediness for having more money, ज़्यादा मनी पाने के लालच की वजह से। सो आई होप स्टूडेंट्स आपको गरीबी के बारे में थोड़ा बहुत अंदाज़ा हो गया होगा और किस तरह से आपको गरीबी के टॉपिक के ऊपर बात करनी है, किस तरह से अपने पॉइंट ऑफ व्यू रखने हैं, वो भी आपको समझ में आ गया होगा। इस वीडियो लेक्चर के अंदर आपने कई कुछ ऐसे वर्ड सीखे होंगे, सेंटेंस सीखे होंगे जो आपको डेली कॉन्वर्सेशन में काफ़ी हेल्पफुल रहेंगे। तो उस वीडियो को जरूर लाइक करना और कमेंट करके बताना वीडियो लेक्चर कैसा लगा, और इस वीडियो को अपने सभी फ्रेंड्स में शेयर करना ताकि उनकी भी इंग्लिश इंप्रूव हो सके। तो फिर मिलेंगे अगले वीडियो लेक्चर में, तब तक के लिए आप सभी को बेस्ट ऑफ लक एंड जय हिंद।